हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका LetsTalkStocks chapter 43 के अंदर। जितने भी नए लोग आए हैं उनको बता देते हैं, यहाँ पे हम mutual fund, ETF, stock market, personal finance और बाकी सारी चीज़ों के ऊपर डिस्कस करते हैं। जो भी आपके क्वेश्चन आते हैं वो मैं यहाँ पे पिक करने की कोशिश करता हूँ। तो बहुत कुछ सीखने को मिलता है इस एक सिंगल वीडियो के अंदर, because काफी अलग-अलग तरीके के क्वेश्चंस होते हैं। जो नेक्स्ट अपडेट है वो ये है कि टेक्निकल एनालिसिस का कोर्स हम बना चुके हैं ऑलमोस्ट, उसके अंदर एडिटिंग चलना शुरू हो चुकी है। पॉसिबली इस मंथ में या फिर नेक्स्ट मंथ के अंदर वो आपको लाइव मिलेगा, एपिसोड वाइज चलेंगे। वहां पे आपको सारी चीजें सीखने को मिलेगी कि stock market में टेक्निकल एनालिसिस क्या होता है, कैसे करते हैं, बॉलिंगर बैंड्स क्या होते हैं, you pattern क्या होता है, कप एंड हैंडल पैटर्न क्या होता है, रेजिस्टेंट क्या होता है, सपोर्ट क्या होता है, मॉर्निंग स्टार पैटर्न क्या होता है, इवनिंग स्टार पैटर्न क्या होता है, सारी चीजें मतलब एंड टू एंड आपको पूरा पूरा टेक्निकल एनालिसिस का कोर्स हम देंगे यहाँ पे फ्री के अंदर ऑब्वियसली। तो बिना टाइम वेस्ट करे आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो अगर आपको stock market, म्यूचुअल फंड और personal finance के बारे में सीखना पसंद है या फिर क्वेश्चंस होते हैं और कोई जवाब नहीं देता तो यहाँ पे आपको सारी चीजें सीखने को मिलेगी। तो बिना टाइम वेस्ट करे सबसे पहले चलते हैं क्वेश्चन की साइड। हरीश गोपीनाथ सर का क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, यहाँ पे ध्यान होना चाहिए आपका। ये कह रहे हैं कि एक ऐसा बंदा है जिसके पास कोई भी लाइबिलिटी नहीं है, मतलब कोई भी डेट नहीं है, कहीं पे भी बहुत ज्यादा पैसा नहीं देना होता, जो भी इनकम आती है उसको कितने परसेंट के आसपास म्यूचुअल फंड के अंदर इन्वेस्ट करना चाहिए। और ये पूछ रहे हैं कि क्या आपको लगता है, मतलब मुझे लगता है कि कहीं और भी इन्वेस्ट करना चाहिए म्यूचुअल फंड्स के अलावा या फिर नहीं, या फिर अलग-अलग एसेट क्लास में हमें डिवाइड करना चाहिए अपना पूरा का पूरा पैसा। हरीश जी, इसका क्वेश्चन का आंसर स्ट्रेट फॉरवर्ड नहीं हो सकता, लेकिन सबसे पहला जो आपका क्वेश्चन है कि कितने परसेंट इन्वेस्ट करना चाहिए, मेरे हिसाब से अगर आपके पास इमरजेंसी फंड रेडी है और आपने अगर अपना करियर शुरू करा हुआ है तो आपको मैक्सिमम पैसा म्यूचुअल फंड्स के अंदर या फिर stock market के अंदर इन्वेस्ट करना चाहिए, ताकि आपके मैक्सिमम गेन इनिशियल लेवल पे बन जाए। Because mutual fund के अंदर या stock market के अंदर इन्वेस्ट करा हुआ पैसा तो इंपॉर्टेंट है, लेकिन उसी के साथ साथ जो दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज है वो है टाइम, ताकि उस पैसे के ऊपर जो कंपाउंडिंग होती है वो हो पाए। तो जितनी जल्दी हो सकता है उसको इन्वेस्ट करना चाहिए और ज्यादा से ज्यादा पैसा इन्वेस्ट करना चाहिए एटलीस्ट अपने 10 साल के अंदर। उसके बाद की बात वो डिपेंड करता है कि कैसा उसका इन्वेस्टिंग स्टाइल है उस पर। Then आपका क्वेश्चन आता है कि क्या अलग-अलग एसेट क्लास में इन्वेस्ट करना चाहिए। मेरे हिसाब से अगर कोई हाई रिस्क इन्वेस्टर है या किसी को बहुत ज्यादा पैसा बनाने की उम्मीद है या बनाना चाहता है तो उसको बिल्कुल भी किसी भी और एसेट क्लास में इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए, उसको सिर्फ और सिर्फ म्यूचुअल फंड या फिर stock market के अंदर इन्वेस्ट करना चाहिए। क्योंकि लॉन्ग टर्म में ये चीज देखी भी गई है कि जो इक्विटीज है वो हमेशा आउट परफॉर्म करती है बाकी सारे एसेट क्लास को, लेकिन हर किसी एसेट क्लास का अपना अपना बेनिफिट्स है। जैसे अगर मैं stock market और म्यूचुअल फंड्स की ही बात कर लूं तो अगर कोई बंदा डायरेक्ट स्टॉक पिक करता है तो वो आपको हाई रिस्क वाला इन्वेस्टर दिखेगा, because वहां पे उसके एनालिसिस पे डिपेंड करता है कि वो कितना अच्छा एनालाइज कर पाएगा, कितने अच्छे से रिप्लाई कर पाएगा, कितने अच्छे से इन्वेस्ट कर पाएगा उस स्टॉक के अंदर। उसका खुद की इंस्टिंक्ट्स होती है, खुद का एनालिसिस होता है जिसपे उसको हाई रिस्क मिलता है। वहीं पे दूसरी तरफ जो म्यूचुअल फंड होता है वहां पे एक एक्सपर्ट आपके बिहाफ पे इन्वेस्ट कर रहा होता है और वहां पे आप 40 कंपनियों में इन्वेस्ट करते हो, जिस वजह से आपके रिटर्न मोटे-मोटे तौर पर 15 से 17% के बीच में आ जाते हैं, जिस हिसाब के आपने म्यूचुअल फंड खरीदे हैं। वहीं पे अगर मैं बात करूं गोल्ड की, तो जब भी इन्फ्लेशन आपको हाई दिखेगा, मतलब महंगाई दर आपको हाई दिखेगी, उस केस के अंदर गोल्ड आपको बढ़ता हुआ दिखेगा।
अगर आज की डेट में कोई बोले कि क्या गोल्ड में इन्वेस्ट करना चाहिए, बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि इन्फ्लेशन अब धीरे धीरे कंट्रोल में आ रहा है। जो ग्रोथ थी गोल्ड के अंदर वो मुझे लगता है एक नॉर्मल लेवल पे आ जाएगी और अब बहुत कुछ ज्यादा नहीं होने वाला, जो ग्रोथ होनी थी वो चली गई। दूसरी हो गई पीपीएफ और ईपीएफ के अंदर इन्वेस्टिंग, ये एक सेफेस्ट इन्वेस्टिंग है। और आपको एक इंटरेस्टिंग फैक्ट मैं बताता हूँ कि अगर आप बैंकरप्ट भी हो जाओ या कोई भी इंसान बैंकरप्ट भी हो जाए तो पीपीएफ एक ऐसी इन्वेस्टिंग है जिसका पैसा आपसे कोई भी नहीं ले सकता। तो अगर कोई इंसान बैंकरप्ट हो भी गया है तो पीपीएफ का पैसा उससे कोई भी नहीं वसूल सकता। अदरवाइज कॉर्पोरेट बॉन्ड हो गया और बैंक एफडी हो गया। बैंक एफडी मेरे को लगता है सिर्फ और सिर्फ उस पैसे के अंदर करना चाहिए, या तो वो आपका इमरजेंसी फंड हो जिसको आपको बहुत जल्दी से लिक्विड करना हो। दूसरा, अगर आपने कोई ऐसा पैसा रखा हुआ है कि जब मार्केट गिरेगी तो हम इन्वेस्ट करेंगे, सिर्फ वो पैसा हमारा हो सकता है बैंक एफडी में। डेट म्यूचुअल फंड्स के अंदर या डेट इन्वेस्टिंग के अंदर मैं ज्यादा नहीं मानता, जहाँ पे आप कॉर्पोरेट म्यूचुअल फंड्स या लिक्विड फंड्स के अंदर इन्वेस्ट करते हो, क्योंकि मुझे लगता है ऐसा कुछ होता नहीं है इससे ना, तो इसको इग्नोर किया जा सकता है पूरी तरीके से। और यहाँ पे टैक्स लाइबिलिटी भी अब धीरे धीरे करके बढ़ चुकी है। अगर आप अपने फोर्टीज के आसपास हो या फोर्टी फाइव एज के आसपास हो तो इक्विटी के अंदर डाल, इक्विटी के अंदर मैक्सिमम पैसा डालना चाहिए। किसी भी और एसेट क्लास के अंदर डालने का कोई सेंस नहीं बनता मेरे हिसाब से, क्योंकि मैक्सिमम रिटर्न आपको वहां बन रहा होगा। दूसरी चीज, अगर आप 65 की एज के अंदर भी हो और आपको लगता है कि भाई मैं जो इन्वेस्ट करूंगा ये लंबे समय तक करूंगा और मेरे पास एकदम से पैसों की जरूरत मुझे नहीं मिलती या नहीं आती, तो उस केस के अंदर भी आप इक्विटी कर सकते हो। और अगर आपका रिस्क एपेटाइट ज्यादा है, लेकिन वहीं पे अगर किसी का रिस्क एपेटाइट कम है, उस केस के अंदर आप पीपीएफ में, उस केस के अंदर आप सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड खरीद सकते हो, एफडी क्रिएट कर सकते हो, लेकिन वहां पे आप कुछ पैसा कमा नहीं रहे, वहां पे आप सस्टेन करने की कोशिश कर रहे हो और रिस्क फ्री करने की कोशिश कर रहे हो अपने पैसों की। अदर देन that रही बात रियल एस्टेट की, तो रियल एस्टेट मुझे लगता है अगर आपके पास जमीन है टीयर टू टीयर थ्री सिटी के अंदर, तब जाकर के आपको बेनिफिट होगा, अदरवाइज कोई बेनिफिट नहीं होगा। और जो जमीन होती है वो एक्सपेंसिव होती है, उस पर भी आपकी जो आरओआई आएगी वो बहुत कम आएगी। तो जब आपके पास एक अच्छा कॉर्पस बन जाए तो उसके बाद जाकर के आप जमीन और बाकी चीजें जरूर कंसिडर कर सकते हो। अदरवाइज मुझे लगता है इक्विटी से अच्छा एसेट क्लास अभी तक मेरे हिसाब से तो नहीं है, लेकिन इसके भी अपने अपने प्रॉब्लम है और मैं अपना पैसा ज्यादा डाइवर्सिफाई करने में बिलीव नहीं रखता। इक्विटी लेवल पर डाइवर्सिफाई कर दो, ग्लोबल लेवल पर डाइवर्सिफाई कर दो, लेकिन गोल्ड बॉन्ड और इन सब के फेवर में मैं इतना ज्यादा हूं नहीं। अगर आप अपने twenty, twenty five, thirty, forty five की एज के अंदर हो तो। सर श्याम सुंदर जी का क्वेश्चन है, 34 इनकी एज है, दो महीने पहले उन्होंने इन्वेस्टिंग शुरू करी है, moderate to high risk investor है और ओपिनियन जानना चाह रहे हैं। Parag Parikh Kotak mid cap, Quant small cap, Axis small cap mutual fund इनके पोर्टफोलियो में है, 10% से एनुअली स्टेप अप करता है। तो सर आपका जो पोर्टफोलियो है वो अच्छा लग रहा है, स्टेप अप और अच्छा है। फिर ये कह रहे हैं कि ये एक्सेस को चेंज करना चाहते हैं और कौन सा म्यूचुअल फंड बेटर होने वाला है, 16% के इनके रियलिस्टिक रिटर्न ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं। तो सर मेरे हिसाब से टाटा इस केस के अंदर आपके सबसे अच्छे रिटर्न बना करके देने वाला है, निपॉन से भी ज्यादा।
अब लोग यहाँ पे मेरे ऊपर क्वेश्चन उठाने वाले हैं कि भाई आप निपॉन निपॉन करते हो लेकिन आप टाटा को बोल रहे हो आज। इसके पीछे देखो रीजन है, जो टाटा स्मॉल कैप फंड है इसके एक्सपेंस रेशियो कम है, जो इसका रिटर्न है ये moderate to high risk investors के लिए बहुत अच्छे रिटर्न है, because यहाँ पर जो पोर्टफोलियो है ये बहुत ज्यादा चेंज नहीं करते, ये वैल्यू इन्वेस्टिंग में बिलीव रखते हैं और बाय एंड होल्ड के अंदर बिलीव रखते हैं जो स्मॉल कैप म्यूचुअल फंड होते हैं टाटा के। तो इस वजह से अगर आपको पंद्रह साल के लिए इन्वेस्ट करना है तो टाटा एक अच्छा ऑप्शन हो जाता है, क्योंकि जो आपका एक्सपेंस रेशियो है वो बचा रहेगा। अब एक्सपेंस रेशियो बचाना क्यों जरूरी है? लॉन्ग टर्म के अंदर ये जो point one percent, two percent और टेन परसेंट है, इसका बहुत मेजर इंपैक्ट पड़ता है, उसके ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाई हुई है। निपॉन ऑन अदर हैंड इसके एक्सपेंस रेशियो ज्यादा है, तो अगर मान लो कोई भी म्यूचुअल फंड, चाहे वो निपॉन ही क्यों ना हो, किसी केस के अंदर अंडर परफॉर्म करता है तो आपके एक्सपेंस रेशियो जाते रहेंगे। तो रही बात पंद्रह साल के लिए, तो टाटा स्मॉल कैप फंड मेरे हिसाब से अभी के लिए अच्छा है अगर आपको बाय एंड फॉरगेट वाला म्यूचुअल फंड चाहिए तो। अदरवाइज अगर आप थोड़ी बहुत चर्न करो अपने पोर्टफोलियो को, जैसे रीबैलेंस करो अपने पोर्टफोलियो को, तो उस केस के अंदर आप निपॉन के साथ अभी जा सकते हो और जब मार्केट नीचे गिरेगी तो उस केस के अंदर आप टाटा पे शिफ्ट कर सकते हो। लेकिन मोटे मोटे तौर पे मेरे हिसाब से ओपिनियन ऑब्वियसली कोई सजेशन नहीं है, पराग पारेख, कोटक, क्वांट के साथ साथ इस समय पे हमारा निपॉन जाएगा और कुछ टाइम के बाद हमारा टाटा आ सकता है। और अगर आपको ज्यादा पोर्टफोलियो चेंज नहीं करना तो टाटा लेकर के हम भूल सकते हैं। सोलह परसेंट का रिटर्न मुझे लगता है ये आसानी से बनाते हुए आपको दिखने वाला है सर। रही बात एक्सिस की, आप चेंज करना चाहते हो, देखो एक्सिस अंडर परफॉर्म जरूर कर रहा है, लेकिन मुझे ये लगता है कि यहाँ से ये थोड़ी सी रिकवरी फास्ट दिखाएगा आपको बाकी सारे म्यूचुअल फंड से, because बाकी सबके रिकवरी ऑलरेडी हो चुकी है, अब ये जाकर के और पैसा कमाने वाले हैं। वहीं पर जो एक्सिस है वो रिकवरी फेज के अंदर है, तो मेरे हिसाब से अगर आपको बहुत ज्यादा लंबे समय तक के लिए चाहिए तो एक्सिस को आप अवॉइड करो और निपॉन और टाटा में से अभी के लिए टाट अभी के लिए निपॉन और आने वाले एक से डेढ़ दो साल के बाद उस पैसे को आप शिफ्ट कर सकते हो टाटा के अंदर, जब मार्केट थोड़ा नीचे की साइड कंसोलिडेट होगी। लक्ष्य सर का क्वेश्चन है, कह रहे हैं भैया मैंने पापा के पोर्टफोलियो को रीबैलेंस करा है because सात हजार के एसआईपी के लिए मुझे लगता है छह हजार फंड ज्यादा है, उनकी एज 52 के आसपास है, रिस्क है मॉडरेट और टाइम होराइजन है 15 इयर्स का। तो लक्ष्य भाई बहुत अच्छा काम कर रहे हो आप, क्योंकि हमारे जो पेरेंट्स है शायद वो ये चीज़ नहीं समझते, वो सोचते हैं डाइवर्सिफिकेशन अच्छी चीज़ है, लेकिन म्यूचुअल फंड में ओवर डाइवर्सिफाई। आपके पिताजी तो आपने बहुत अच्छा काम करा है और आप उनको भी साथ के साथ सिखा रहे हो, उनकी भी लर्निंग कर रहे हो और अपडेट कर रहे हो, because market में अपडेट रहना जरूरी है। तो इसके लिए बेस्ट ऑफ लक और बहुत अच्छा काम कर रहे हो। जो पुराना इनका म्यूचुअल फंड पोर्टफोलियो था वो आपके सामने है, जो नया है जो नया है निपॉन लार्ज कैप है इनके पास, मोतीलाल ओसवाल मिड कैप है, Tata large cap and small cap mutual fund है। कैसा है भाई? अगर मैं आपको सीरियस बताऊं तो बहुत अच्छा फंड और बहुत अच्छा पोर्टफोलियो आपने चूज करा हुआ है अपने पापा के लिए, बहुत अच्छी बात है। लेकिन मेरे हिसाब से यहाँ पे एक चीज और हो सकती है, because आपकी जो इन्वेस्टिंग जर्नी है और होराइजन है आपने उसको पंद्रह साल का रखा है, तो इस केस के अंदर ना एक मल्टी कैप आपका और आ सकता है। इसके पीछे देखो रीजन क्या है, अगर आप मल्टी कैप को देखोगे तो 25% स्मॉल कैप के अंदर मैंडेटरी है मल्टी कैप को डालना। उसके बाद 50% का पैसा वो कहीं ना कहीं लार्ज कैप में डालेंगे और 25% का जो पैसा है आपको मिड कैप के अंदर डालेंगे। ओवरऑल जो उसका एयूएम है उसकी बात कर रहे हैं हम यहाँ पे। तो जो आपके पास एक्सपोजर इस समय पे नहीं है बिल्कुल भी स्मॉल कैप का, वो एक्सपोजर आपको मल्टी कैप म्यूचुअल फंड से देखने को मिल जाएगा। तो ये जो टाटा का लार्ज कैप और मिड कैप फंड है, ऐसा नहीं ये बुरा फंड है, लेकिन इस पोर्टफोलियो में जो स्मॉल कैप के अंदर एक्सपोजर है वो मिसिंग है, क्योंकि 15 साल का टाइम है तो स्मॉल कैप के अंदर से जो एक ग्रोथ आ सकती है वो इस म्यूचुअल फंड के पोर्टफोलियो में मिसिंग है। तो मेरे हिसाब से कोई भी एक मल्टी कैप म्यूचुअल फंड इस पोर्टफोलियो के साथ बहुत अच्छा जाएगा। तो अगर मेरे को इसको ट्वीक करना होता थोड़ा सा, तो मैं टाटा की जगह मैं मल्टी कैप लेता, कोई भी कौन सा निपॉन का मल्टी कैप ले सकता हूँ। और मैंने अभी रिसेंटली मल्टी कैप वाली वीडियो बनाई है, आप वहां पे जाकर वहां पे जाकर के जरूर देख सकते हो। क्वांट को अवॉइड करना प्लीज आप, क्योंकि क्वांट को अगर आप लोगे तो वहां पे जो चर्निंग रेशियो है और टर्नओवर रेशियो है वो बहुत ही ज्यादा है, एक्सट्रीम पर चला जा, चला जा चुका है, because उनके इन्वेस्टिंग स्टाइल वैसी है। लेकिन आपके लिए एक मॉडरेट रिस्क इन्वेस्टर के लिए निपॉन मल्टी कैप और उसके अंदर दो मैंने और बताए हैं, उनमें से कोई भी अच्छा रहने वाला है। लेकिन आपने जो कर रहे हो वो बहुत अच्छा कर रहे हो। यहाँ पे सिर्फ एक मिसिंग चीज है स्मॉल कैप की, तो मुझे लगता है वो मल्टी कैप आपके लिए पूरा कर देगा। अगर आप टाटा के लार्ज कैप और मिड कैप में जाओगे तो आपका पूरा पैसा स्टक हो जाएगा लार्ज कैप कंपनियों के अंदर। वहीं पर जो स्मॉल कैप का ग्रोथ है 25% का, वो मिसिंग है, वो मेरे ख्याल से इसमें आ सकता है सर। नेक्स्ट क्वेश्चन है फरहान एंटरटेनमेंट का। इनका नाम मैंने जब नेक्स्ट क्लिक करा तो वहां पे मुझे मिला, क्योंकि यहाँ पे जो नाम आ रहा है जो गूगल ने दिया वो थोड़ा सा समझ के बाहर है मेरे। इनका क्वेश्चन है, हेलो सर, मैंने ऑलरेडी एसआईपी शुरू कर दी है, अब मेरे को टॉप अप करना है। ये कह रहे हैं मैं लमसम कर दूं या फिर नई एक एसआईपी शुरू कर दूं, क्या करना है, बहुत ज्यादा कंफ्यूजन है। ऑब्वियसली सर ये जो वीडियो मैं आपके लिए लेकर के आ रहा हूँ ये थोड़ा सा लेट है, लेकिन मैं आपको ऑब्वियसली कमेंट करके बताने वाला हूँ। मैं हर किसी को बताता हूँ जिसका भी क्वेश्चन आता है। ज्यादातर केसेस के अंदर मेरे हिसाब से जो आपको करना चाहिए वो सिंपली अपने एसआईपी को इंक्रीज कर देना चाहिए। कैसे इंक्रीज करते हैं, जब भी आपके पास ऐप आई है ना, वहां पे आता है मंथली इंस्टॉलमेंट कि कितनी एसआईपी करनी है आपको, वहां पे जाकर के आप एडिट कर लो। मान लो 2000 की है, 2500 करनी है आपको, तो वहां पे आप जाकर के सिंपली एडिट कर सकते हो। और लमसम मेरे हिसाब से लमसम का टाइम ये सही नहीं है, थोड़ा मार्केट और नीचे जाएगी, लेकिन ऑलरेडी मार्केट नीचे है तो आप वहां पे इन्वेस्ट कर सकते हो। लेकिन ये भी डिपेंड करता है कि आप कौन से फंड में कर रहे हो। अगर आपको लमसम में समझ आता है तो आप बिल्कुल लमसम कर सकते हो, क्योंकि क्योंकि अभी मार्केट के अंदर मुझे लगता है थोड़ी रैली और बाकी है, उसके अंदर आपका पैसा अच्छा बनने वाला है। उसके बाद जो मार्केट है वो थोड़ा कंसोलिडेट करेगी। यहां से इस लेवल से जब इंटरेस्ट रेट कम होने की उम्मीद हमें दिख रही है, मुझे लगता है मार्केट के अंदर रैली आने की उम्मीद बढ़ गई है। और आप ये समझो कि जो इन्फॉर्मेशन मैं आपको दे रहा हूँ, ये इन्फॉर्मेशन मैं छह महीने पिछले टाइम से दे रहा हूँ, तो कुछ लोगों ने ऑलरेडी रैली का फायदा उठा लिया है। जब इंटरेस्ट रेट कट आएगा और आप सोचोगे सिर्फ मैं तब पैसा डालूं, तब आप ये सोच लो जो चीज मार्केट के अंदर न्यूज है, जो चीज मार्केट को पता है, उस पर मार्केट ज़्यादा रिएक्ट नहीं करता। हो सकता है एक दो दिन रिएक्ट करेगा बट वापस से बैक टू नॉर्मल हो जाएगा। तो मेरे हिसाब से ये टाइम अच्छा है ताकि मार्केट अब्जॉर्ब कर पाए वो न्यूज़, और इस समय पे वही चल रहा है। तो मेरे हिसाब से आपको एसआईपी बढ़ानी चाहिए इस समय पे। आज से छह महीने बाद, साल बाद जब पहला इंटरेस्ट रेट दूसरा इंटरेस्ट रेट का आएगा, उसके बाद जब मार्केट नॉर्मल हो जाएगी अपनी रैली के अंदर, तब आपको एसआईपी को थोड़ा कम करना चाहिए, क्योंकि मार्केट वापस से नीचे की साइड आएगी, तब एसआईपी वापस जा सकती है। तो मोटे मोटे तौर पे इस समय के लिए कोई नया म्यूचुअल फंड बिल्कुल भी नहीं खरीदना है, क्योंकि नया म्यूचुअल फंड खरीदोगे तो वहां पे एवरेज के रिटर्न नहीं मिलेंगे, आप हमेशा ऑल टाइम हाई के आसपास खरीदोगे। वहीं पे जो आपके पुराने म्यूचुअल फंड है उसी के अंदर अगर आप एसआईपी अमाउंट बढ़ा देते हो तो आपको एवरेज अप का बेनिफिट देखने को मिलेगा, जो कि आपको नई म्यूचुअल फंड से देखने को नहीं मिलेगा। तो इसी वजह से एसआईपी उसी म्यूचुअल फंड में करते रहो जिसमें आप कर रहे हो, और कुछ टाइम की बात और है, उसके बाद आप एक नई एसआईपी शुरू कर सकते हो अगर आपको करना है। अपना आप, आपका पोर्टफोलियो नहीं है तो मैं उस चीज के ऊपर नहीं जाऊंगा और उस क्वेश्चन को पूरी तरीके से अवॉइड करूंगा। बजरंग संघ ने कमेंट करा है, बहुत अच्छा कमेंट है, कह रहे हैं कि सर कुछ ना कुछ नया सीखने को मिलता है और बाकी सारी चीजें तो आप पढ़ सकते हो, ऑन स्क्रीन ही है आपके। So thank you so much sir, आपने ये चीज लिखी और मेरा ये कोशिश है कि मैं हर दिन कुछ ना कुछ नया सिखाने की कोशिश करूं, because ये जो जर्नी है ये हम सबके साथ में है। ऐसा नहीं है कि मैंने बहुत कुछ अचीव कर लिया है, मैं भी आप लोगों की वजह से, आपको समझाने की वजह से हर दिन कुछ नया सीख रहा हूँ। जो भी आपके क्वेश्चंस आते हैं वो कई बार ऐसे क्वेश्चन होते हैं जो मुझे भी नहीं पता होता, इस वजह से मेरे को उस पर रिसर्च करके आना पड़ता है ताकि मैं वो चीज़ क्लियर कर पाऊँ, और ये चीज़ मेरे को भी मोटिवेट करती है। तो ये टू वे कनेक्शन सर, आप मेरे से कुछ सीख रहे हो और मैं आपसे कुछ सीख रहा हूँ, और थैंक यू सो मच कि आप इस यूट्यूब चैनल को एटलीस्ट इतना प्यार दे रहे हो। अब ये चैनल तो ठीक है, चैनल है हमारे लिए, लेकिन कहीं ना कहीं कनेक्शन बिल्ड हो रहा है हमारा, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और बहुत ज़्यादा वैल्यूएबल है मेरे लिए। मुझे नहीं लगा था कि ये चैनल इतनी तेज़ी से यहाँ तक पहुँच जाएगा। तो आप लोगों के सपोर्ट के लिए thank you so much sir. और मैं कोशिश कर रहा हूँ कि हर दिन कुछ ना कुछ नया लेके आऊँ, जिससे हमारी जो फाइनेंशियल एजुकेशन है वो ग्रो होती रहे। नेक्स्ट क्वेश्चन भी फरहान जी का है। तो मोटे-मोटे तौर पे इनका ये क्वेश्चन है कि अगर मैं किसी भी म्यूचुअल फंड से स्विच करता हूँ दो साल के अंदर तो क्या होना चाहिए? तो सर मेरे हिसाब से किसी भी म्यूचुअल फंड से स्विच करने का टाइम तब आता है जब वो म्यूचुअल फंड अंडर परफॉर्म करने लगे। अगर कोई भी mutual fund more than one year under perform कर रहा है तो फिर हमें उससे स्विच कर देना चाहिए, या फिर एटलीस्ट दो साल तक आपको वेट कर लो, तो उसके बाद आप उसको स्विच कर सकते हो। इसके पीछे जो सबसे बड़ा रीजन है कि जो फंड अंडर परफॉर्म कर रहा है उसको रिकवरी में थोड़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होने वाली है। तो अगर आप रिकवरी फेज में रहोगे तो आपके जो मैक्सिमम रिटर्न है जो बाकी म्यूचुअल फंड्स में बन सकते हैं वो नहीं बन पाएंगे। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन ये आ सकता है कि क्या मेरे को लॉस हो रहा है तो मैं लॉस बुक करूं? मेरे हिसाब से stock market में और म्यूचुअल फंड की जर्नी में अगर मैक्सिमम रिटर्न चाहिए तो जो रिटेल इन्वेस्टर की सबसे बड़ी दिक्कत है कि जितने भी अच्छे स्टॉक म्यूचुअल फंड होते हैं ना, जो बहुत तेजी से ग्रो कर रहे होते हैं, हम वहां पे बेचते बहुत तेजी से हैं कि हमारा पैसा हमें रियलाइज हो जाए। वहीं पे जो म्यूचुअल फंड हमें लॉस दे रहे हैं, कम रिटर्न दे रहे हैं, हम वहां पर इतना ज्यादा नहीं बेचते।
क्योंकि हमें लॉस से दिक्कत है। आप ये समझो कि ओवरऑल आपने पाँच साल में कितना पैसा कमाया, ये मैटर करता है, ये मैटर नहीं करता कि आपने कितने म्यूचुअल फंड से कमाया है। तो मेरे हिसाब से कोई भी म्यूचुअल फंड एक से दो साल तक अगर अंडर परफॉर्म कर रहा है तो उसको बेच करके हमें दूसरे म्यूचुअल फंड में शिफ्ट होना चाहिए। ये पर्सनली मेरा मानना है। अभी एक्सपर्ट के पास आप जाओगे, वो बोलेगा कि बाय एंड फॉरगेट करो, मतलब हमेशा एक ही म्यूचुअल फंड में एसआईपी करो because long term में पैसा बन जाएगा। तो लॉन्ग टर्म में उतना ही पैसा बनेगा जितना सबका बन रहा है, पंद्रह सत्रह परसेंट के आसपास। अगर आप थोड़ा ट्रिक करते हो और थोड़ा ज्यादा एफर्ट लेते हो तो जो आपका रिटर्न है वो मैक्सिमाइज हो जाते हैं और उस केस के अंदर आपके जो रिटर्न है वो लॉन्ग टर्म में बहुत अच्छे रिटर्न मिलते हैं। तो इस चीज के ऊपर मुझे ज्यादातर हेट मिलती है कि आप स्विच करने को बोलते हो, आप ये बोलते हो, बट भाई मेरा काम है रियलिटी बना, बत, मेरा काम है रियलिटी बताना जो मैंने अपनी रियल जिंदगी से सीखा है। देखो पढ़ाई लिखाई करना अच्छी बात है, उससे जिसने सीखा वो अच्छी बात है, लेकिन अपना खुद का जो एक्सपीरियंस होता है वो मेरे लिए ज़्यादा मैटर करता है और मैं उसी के ऊपर ज़्यादा बिलीव करता हूँ। तो कोई भी म्यूचुअल फंड अंडर परफॉर्म कर रहा है, अब ये पता कैसे चलेगा अंडर परफॉर्मेंस है? देखो अगर कोई बेंचमार्क है जो नीचे गिर रहा है, मान लो बेयर मार्केट है लास्ट दो साल के अंदर, आप बोलते हैं मेरा म्यूचुअल फंड अंडर परफॉर्म कर रहा है, वो अंडर परफॉर्म नहीं कर रहा because market में ही ग्रोथ नहीं है। जब मार्केट में ही ग्रोथ नहीं है तो आपका म्यूचुअल फंड भी अच्छा काम नहीं करेगा because कोई स्टॉक अच्छा काम नहीं कर रहा, बेंचमार्क अच्छा काम नहीं कर रहा। अंडर परफॉर्मेंस तब दिखती है जब मार्केट भाग रही है पंद्रह सत्रह परसेंट सी ए जी आर से, आपका जो पुराना म्यूचुअल फंड है वो भाग रहा है आठ दस परसेंट के सी ए जी आर से, इसका ये मतलब है मार्केट को अंडर परफॉर्म कर रहा है, उसका अल्फा इतना अच्छा नहीं है। मतलब बीटा, बीटा क्या होता है? वोलेटिलिटी, कितना ऊपर नीचे जाएगा, मार्केट एक परसेंट गिरती है तो आपका म्यूचुअल फंड कितना गिरता है। वहीं पे अल्फा क्या होता है, मार्केट एक परसेंट बढ़ती है तो हमारा म्यूचुअल फंड दो परसेंट बढ़ता ही नहीं बढ़ता। तो इसी तरीके से हमारा अल्फा अच्छा होना चाहिए, बीटा कम होना चाहिए। ऐसे म्यूचुअल फंड अगर आपको मिल जाए तो जरूर आप वैसे म्यूचुअल फंड पिक करो। और जब भी मार्केट गिर रही है तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जब मार्केट बढ़ रही है तो आपका म्यूचुअल फंड तेजी से रिकवर करना चाहिए, मेरा ये मानना है सर। सौम्य जी का क्वेश्चन है, इनके पास मेरा एसेट इमर्जिंग है, पराग पारेख है, कैनरा स्मॉल कैप है, एसबीआई स्मॉल कैप है, निपॉन मिड कैप 250 है। लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करना चाहते हैं, अग्रेसिव है, टेन प्लस ईयर के लिए इन्वेस्ट करना चाहते हैं। ये कह रहे हैं मेरा, मेरा पुराना जो एसआईपी है वो एक्सिस के अंदर है पच्चीस साल के लिए, जो उन्होंने स्टॉप कर दिया है। ये वन पॉइंट टू लाख उसके अंदर ऑलरेडी इन्वेस्टेड है और रिडीम करना चाहते हैं और री इन्वेस्ट करना चाहते हैं म्यूचुअल फंड के अंदर ही, तो क्या करना चाहिए? और, और आपने ये भी बताया कि जो आपकी वाइफ का पोर्टफोलियो है जिसके अंदर Axis, Nippon, Quant, UTI, Nifty, Canara emerging है, तो आप कह रहे हो इसमें से कोई भी सजेशन नहीं चाहिए। सर मैं सजेशन कर नहीं सकता, बट I would say कि जो आपकी वाइफ का पोर्टफोलियो है वो काफी ज्यादा अच्छा पोर्टफोलियो है मेरे हिसाब से। अगर मैं कंपेयर करूँ तो उसमें कुछ गलत नहीं है, किसी टाइम पे किसी का अच्छा होता है और किसी टाइम पे किसी का अच्छा होता है, क्योंकि म्यूचुअल फंड और इन्वेस्टिंग जर्नी होती ही है। तो आज की डेट के अंदर आपका वाइफ का काफी अच्छा पोर्टफोलियो लग रहा है। रही बात आपको री इन्वेस्ट करना है पैसा, तो मेरे हिसाब से मोतीलाल ओसवाल मिड कैप जो म्यूचुअल फंड है वो काफी एग्रेसिव तरीके से ग्रोथ दिखा रहा है इस समय पे, और वो म्यूचुअल फंड काफी अच्छी तरीके से ग्रो करेगा, पहली चीज। दूसरी चीज, जो क्वांट का एक्टिव फंड है मल्टी कैप कैटेगरी के अंदर, वो भी बहुत अच्छा रिटर्न दे रहा है और वहीं पे जो मल्टी कैप है निपॉन इंडिया का, वो भी बहुत शानदार रिटर्न दे रहा है। और ये सारा का सारा मेन इक्विटी के अंदर आपका पैसा जाता है, तो यहाँ पे आपके पैसे बनने के चांसेस ज्यादा हैं। रही बात स्मॉल कैप की, तो आपके पास जो स्मॉल कैप है वो वैसे भी काफी ज्यादा डिसेंट और अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। तो मेरे ख्याल से एक मल्टी कैप म्यूचुअल फंड आपके पूरे ओवरऑल पोर्टफोलियो को अच्छे तरीके से कवर कर लेगा, या फिर एक मिड कैप, और दोनों में से मेरे ख्याल से एक म्यूचुअल फंड आना चाहिए जिसके अंदर आप री इन्वेस्ट कर सकते हो। ऑब्वियसली ये मेरा ओपिनियन है, आपकी जगह होता तो मैं कुछ ऐसा क्रिएट करने की कोशिश करता। क्वांट आप ले नहीं सकते because आपकी वाइफ के पोर्टफोलियो के अंदर है और वो ओवर एग्रेसिव पोर्टफोलियो हो जाता है हमारा उस केस के अंदर। तो मेरे हिसाब से एक मिड कैप या फिर मल्टी कैप, दोनों में से कोई भी एक म्यूचुअल फंड अच्छा रहने वाला है लॉन्ग टर्म के लिए और अच्छा पैसा आपको बना करके दे सकता है, ऐसा मेरा मानना है सर। कुंदन जी का क्वेश्चन है, कहना है please suggest me three fund name. Sir मैं ऐसा सजेस्ट नहीं कर सकता, ओपिनियन दे सकता हूँ मैं, इसके पीछे रीजन है क्योंकि मैं रजिस्टर्ड नहीं हूँ, और रजिस्टर्ड नहीं है तो कोई भी आपको मैं सलाह तो नहीं दे सकता, बट मैं अपना ओपिनियन दे सकता हूँ कि मुझे करना होता तो मैं क्या करता। सबसे पहले मैं स्मॉल कैप की साइड जाऊँ तो मैं क्वांट लेता, because मेरे को पता है वहाँ पर रिस्क ज़्यादा है और मैं उसको लेने के लिए तैयार हूँ। दूसरा, अगर मुझे मिड कैप कैटेगरी के अंदर लेना होता तो मैं Motilal Oswal mid cap mutual fund ले लेता। वहीं पे अगर मेरे को फ्लेक्सी कैप कैटेगरी के अंदर ही लेना होता तो मैं Parag Parikh flexi cap mutual fund ले लेता, या फिर इसके अलावा क्वांट का फ्लेक्सी कैप म्यूचुअल फंड ले लेता, और मेरे हिसाब से मेरा पोर्टफोलियो काफी हद तक खत्म हो जाता और इसके अलावा मुझे और कुछ लेने की जरूरत नहीं है। अब यहाँ पे आ जाएगा कि आपने H D F C choose क्यों नहीं किया या कोई और म्यूचुअल फंड चूज क्यों नहीं किया, because मुझे लगता है ये जो तीन म्यूचुअल फंड है ये आउट परफॉर्म करेंगे इन अ वेरी लॉन्ग टर्म, पहली चीज। दूसरी चीज, यहाँ पे मुझे लगता है रिकवरी और भी ज्यादा होनी बाकी है और इसी वजह से मैंने ये तीन म्यूचुअल फंड इस समय पे पिक करे हैं और कुछ टाइम के बाद ऑब्वियसली मैं अपने पोर्टफोलियो को चेंज कर लेता। ये कोई सजेशन नहीं है, ये सिर्फ मेरा ओपिनियन है कि आज की डेट में, मतलब जो जिस दिन मैं ये वीडियो बना रहा हूँ उस डेट के अंदर मुझे लेना होता तो मैं ये तीन म्यूचुअल फंड ले लेता। हो सकता है छह महीने बाद, साल बाद, दो साल के बाद थोड़ा बहुत चेंज होता मेरे पॉइंट ऑफ व्यू के अंदर। सर स्टोन सर का क्वेश्चन है और काफी अच्छा क्वेश्चन है और काफी सिंपल क्वेश्चन है। ये कह रहे हैं कि हाई टू बॉटम क्या था, पांच, पांच मार्च 2015 को मार्केट ऑल टाइम हाई पे था, तीन अप्रैल 2020 को ऑल टाइम बॉटम के आसपास था। तो ये कह रहे हैं ग्राफ के हिसाब से कौन सा ज्यादा गिरा है, स्मॉल कैप गिरा है या फिर लार्ज कैप गिरा है। सर मैंने ग्राफ एक्चुअली नहीं देखा इस समय पे, तो मैं आपको झूठ नहीं बोलना चाहूंगा, लेकिन मेरे हिसाब से सबसे ज्यादा गिरा है स्मॉल कैप और स्मॉल कैप ही गिरेगा क्योंकि स्मॉल कैप वॉलेटाइल ज्यादा होता है। मतलब वहां पे आप ये मान लो लिक्विडिटी, लिक्विडिटी क्रंच आ जाता है, जैसे ही आप सेल करोगे ना वैसे ही लोअर सर्किट लोअर सर्किट लगेंगे, और जो लार्ज कैप होता है वहां पे लोअर सर्किट ज्यादातर केसेस में नहीं लगते हैं। तो जो स्मॉल कैप म्यूचुअल फंड्स होते हैं या स्मॉल कैप stocks होते हैं वो सबसे ज्यादा गिरता है और वहीं पे वो सबसे ज्यादा बढ़ता भी है। लेकिन स्मॉल कैप में जब ग्रोथ आती है तो वो बहुत ज्यादा आती है। जो स्मॉल कैप के स्टॉक या म्यूचुअल फंड होते हैं वो दो तीन साल तक सिर्फ और सिर्फ कंसोलिडेशन में भी रह सकते हैं, मेनली इंडेक्स की बात हो रही है यहाँ पे। लेकिन जब बुल रन आता है, और ये चीज याद रखने वाली बात है, स्मॉल कैप बुल रन में ही आउट परफॉर्म करता है मैक्सिमम केसेस के अंदर, अगर हम म्यूचुअल फंड या फिर इंडेक्स की बात करें। और वहीं पे अगर आप पर्टिकुलरली स्टॉक की बात करोगे तो स्मॉल कैप ही ऑलमोस्ट ग्रो करने वाला है। तो क्या हमें स्मॉल कैप ही लेना चाहिए? नहीं, ऐसा नहीं है। हर किसी के पोर्टफोलियो के हिसाब से उसको वो चीज़ खरीदनी चाहिए। किसी को ज्यादा पैसा चाहिए तो स्मॉल कैप होता है उसके लिए, किसी को कम पैसा और स्टेबिलिटी चाहिए तो उस केस के अंदर लार्ज कैप म्यूचुअल फंड्स आते हैं। मनप्रीत सिंह जी का क्वेश्चन है, कह रहे हैं कि थैंक यू सो मच, आपने पहला क्वेश्चन लिया। नो वरीज सर, मेरा काम है ये चीज। QUANT SMALL CAP है, टाटा स्मॉल कैप है, H D F C mid cap है, क्वांट एक्टिव फंड है। कह रहे हैं क्या मॉडिफाई करना चाहिए, कंटिन्यू करूं? मेरे हिसाब से कुछ भी मॉडिफिकेशन की जरूरत नहीं है, आप कंटिन्यू कर सकते हो in a very long term, आपके अच्छे पैसे बनते हुए दिखेंगे। लेकिन मैं क्वांट के लिए आपको दोबारा बता दूं कि क्वांट में चर्निंग ज्यादा है, ये हाई रिस्क बेट है। यहाँ पे अगर आपका पैसा बन रहा है तो बहुत तगड़ा पैसा बन रहा है, एफ एन ओ में भी ये इन्वेस्ट कर रहे हैं, तो ये हाई रिस्क बेट है। तो अगर आपको थोड़ा सा रिस्क कम करना है तो क्वांट एक्टिव फंड की जगह यहाँ पे निपॉन का मल्टी कैप म्यूचुअल फंड जरूर आ सकता है, क्योंकि जो एक्टिव फंड है क्वांट का, ये स्मॉल कैप फंड है क्वांट का, यहाँ पे एफ एन ओ चल रहा है, जिस वजह से इनका अल्फा थोड़ा सा ज्यादा ग्रो कर रहा है काफी तेजी से। तो यहाँ पे अगर आपको रिस्क थोड़ा सा कम करना है तो एक्टिव फंड क्वांट का हट करके एक मल्टी कैप फंड आ सकता है। अदर देन दैट आप इसको भी कंटिन्यू करते हो तो मेरे हिसाब से ऐसा कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर जो क्वांट का फंड मैनेजर है या जो उसका एल्गोरिदम है वो अच्छे से काम करते रहता है तो आपके पैसे बहुत शानदार मिलेंगे, और वहीं पे अगर वहां पर दिक्कत आएगी तो आपके पैसे इतने ज्यादा तेजी से गिरेंगे भी। तो मेरे ख्याल से निपॉन का मल्टी कैप लेकर के आप थोड़ा सा पैसा सिक्योर अपना जरूर कर सकते हो। ऑब्वियसली ये सिर्फ और सिर्फ ओपिनियन है सर। अभिजीत जी का क्वेश्चन है, ये कह रहे हैं इनकी चालीस साल की है, ये कौन से म्यूचुअल फंड के अंदर इन्वेस्ट कर सकते हैं, बीस साल के लिए इन्वेस्ट करना चाहते हैं। तो सर मेरे हिसाब से अगर आपका बीस साल का व्यू है तो स्मॉल कैप के अंदर आपका मैक्सिमम पैसा होना चाहिए, और जो सेकंड ऑप्शन होगा वो होगा मिड कैप का, अगर हम सिर्फ म्यूचुअल फंड की बात कर रहे हैं इस समय पे। तो स्मॉल कैप के अंदर मे बी सिक्सटी परसेंट और फोर्टी परसेंट आपका हो सकता है मिड कैप के अंदर, क्योंकि बीस साल के अंदर ना जाने मार्केट कितनी बार ऊपर जाएगी, कितनी बार क्रैश करेगी, कितनी फिफ्टी परसेंट क्रैश करेगी। और मुझे लगता है इंडिया का जो टाइम है वो है इस समय पे, ये सबको पता है, ये सबको लग रहा है और हर किसी को ये चीज़ पता है कि हमारी इकोनॉमी बहुत तेजी से ग्रो कर रही है। तो जो स्मॉल कैप और मिड कैप की कंपनीज हैं वो और भी ज़्यादा तेजी से ग्रो करेगी, और बीस साल के अंदर अगर किसी को इन्वेस्ट करना है तो यहाँ पर वो ज़रूर इन्वेस्ट कर सकता है। लार्ज कैप को हम पूरी तरीके से अवॉइड कर सकते हैं अगर लॉन्ग टर्म का पॉइंट ऑफ व्यू है हमारा तो। और यहाँ पे बीस साल की बात हो रही है, तो अगर दो चार साल के लिए आपका पोर्टफोलियो नहीं भी ग्रो कर रहा तो आपको पोर्टफोलियो को संभाल करके बैठ करके देखना है और देखना है कि, कि मार्केट ग्रो कर रही है नहीं कर रही। अगर मार्केट ग्रो कर रही है आपका पोर्टफोलियो ग्रो नहीं कर रहा तो वहां पर थोड़ा सा चेंज होगा पोर्टफोलियो में। वहीं पर अगर मार्केट भी ग्रो करनी कर नहीं रही है और आपका पोर्टफोलियो भी नहीं ग्रो कर रहा तो चल सकता है सर। तो इस तरीके से देखेंगे, लेकिन बीस साल के व्यू के अंदर मिड कैप स्मॉल कैप के अंदर जाएगा और प्रोपोर्शन क्या होगा मेरे हिसाब से मैंने आपको ऑलरेडी क्लियरली बता दिया। निखिल हरन जी का क्वेश्चन है, कह रहे हैं सर माइक्रो कैप के बारे में बताइए। सर stocks जो है माइक्रो कैप के अंदर मुझे नहीं लगता कि इन्वेस्ट करना चाहिए, और मैं आपको पब्लिकली बता सकता हूँ नहीं करना चाहिए। इसके पीछे देखो रीजन है। अगर मैं आपको कोई भी माइक्रो कैप stocks बता दूं तो उससे क्या होगा, उससे होगा कि मेरी लाइबिलिटी बन जाएगी कि अगर वहां पे कोई दिक्कत आएगी तो मेरे को आपको आकर के बताना पड़ेगा, जिसके चांसेस थोड़े से कम है, because हो सकता है मैं उस समय पे वो अवॉइड कर दूं। पहली चीज। दूसरी चीज, अगर मेरे को किसी चीज के बारे में बहुत अच्छे से नहीं पता तो मैं उस चीज के बारे में बात करना नहीं चाहूंगा, Micro cap investing very high risk investing होती है, because वहां पे लिक्विडिटी का क्रंच भी आता है। तो 10% ऊपर 10% नीचे किसी भी दिन हो सकता है। और पब्लिक फोरम पे आकर के माइक्रो कैप के बारे में डिस्कस करना ये मेरे हिसाब से सही नहीं है, because मेरे बोलने से अगर कोई भी पैसा लगाता है उसका पैसा गिरता है और वहां पे मुझे पता है कि मैं उसको पूरी इनपुट नहीं दे सकता, तो मैं उस बारे में बात करने से थोड़ा सा बचना चाहूंगा, because आपका पैसा है, आप बहुत ही शिद्दत से कमा रहे हो, किसी भी इन्फ्लुएंसर के बोलने से या किसी भी यूट्यूब पे बोलने पे आप खरीद लोगे। Micro cap at least, large cap और मिड कैप स्मॉल कैप तो फिर भी समझ आते हैं, बट माइक्रो कैप तो आप फंस सकते हो। तो इस वजह से सर माइक्रो कैप stocks के बारे में बताना मुझे नहीं लगता सही होगा। हाँ, बट म्यूचुअल फंड के बारे में जरूर हम डिस्कस कर सकते हैं। लेफ्ट ओवर क्वेश्चन है भाई, जो आपका ये वाला क्वेश्चन है ना कि क्वांट वाला, ये मैंने ऑलरेडी कवर करा हुआ है अपनी लास्ट क्यू एन ए वाली वीडियो के अंदर, तो आप जरूर जाकर के उसको चेक करो, because वहां पे मैंने उसको डिटेल में कवर करा हुआ है। तो मैं आपको जरूर लिंक दे दूंगा, कमेंट कर दूंगा अगर टाइम मिलता है फॉर श्योर, लेकिन आप उसको जरूर जाकर के देखो, मैंने आपका क्वेश्चन वहां पे कवर करा हुआ है। सौम्य जी का क्वेश्चन है, कह रही है कि बजाज finance में एफडी सही रहेगी? मैम बिल्कुल सही रहेगी, triple A rated, uh, corporate FD है यहाँ पे, तो मेरे हिसाब से सही रहेगी। अगर आपको इसमें इन्वेस्ट करना है तो आप कर सकते हो, लेकिन मेरे हिसाब से बजाज finance का स्टॉक भी उतना ही अच्छा होने वाला है, तो अगर आपको 3-4 साल के लिए इन्वेस्ट करना है तो मैं डायरेक्टली आपको सजेशन नहीं दे सकता, बट अगर मुझे करना होता तो मैं एफडी की जगह स्टॉक में करता। ऑब्वियसली फिक्स रिटर्न तो नहीं आते, लेकिन मेरे हिसाब से 2-2.5 साल के अंदर अच्छे रिटर्न मिलेंगे। और अगर मैं सिर्फ और सिर्फ एफडी की बात करूँ तो triple A, triple A rated FD है, तो मुझे नहीं लगता कोई दिक्कत होने वाली है, बजाज finance में हम जरूर कर सकते हैं। गगनदीप जी का क्वेश्चन है, क्या thanks for your suggestion. Sir suggestion नहीं ओपिनियन होता है ऑब्वियसली, तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा करेक्ट करना चाहूंगा। इनका क्वेश्चन है कि सर मेरे को किसके साथ जाना चाहिए, निपॉन या फिर क्वांट, मतलब दोनों के साथ जा रहे हैं, दोनों म्यूचुअल फंड बहुत अच्छे हैं। दूसरा क्वेश्चन है इनका कि सजेस्ट ना हो मैं स्टॉप कर रहा हूँ कैनरा के अंदर। बिल्कुल सर ऐसा कोई दिक्कत वाली बात नहीं है कि कैनरा के अंदर आप स्टॉप कर रहे हो, because recovery नहीं है वहाँ पे, वहाँ पे अल्फा इतना अच्छा जनरेट नहीं हो रहा अभी। अगर किसी ने लास्ट 6-7 महीने में इन्वेस्ट करा होगा तो उसको दिख रहा होगा 20%, लेकिन किसी ने 3 साल पहले इन्वेस्ट करा हुआ है लगातार, तो आप उससे पूछो कितने परसेंट रिटर्न दिए हैं, वो भाई सर पे हाथ रख के रो रहा होगा। तो, अ, अगर आपको लगता है कि यहाँ से रिकवरी अच्छी है तो, तो ठीक है, अदरवाइज मुझे नहीं लगता कि कैनरा में ऐसा कुछ आउटस्टैंडिंग होने वाला है जो कि निपॉन और क्वांट में नहीं होगा। तो कंपैरेटिवली कैनरा को हम अवॉइड कर सकते हैं, तो मेरे हिसाब से ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। 5000 ये एसआईपी करना चाहते हैं तो किसमें करें, मेरे ख्याल से इक्वली डिवाइड कर दो निपॉन और क्वांट के अंदर, कोई भी नया फंड लेने की जरूरत है ही नहीं। 16 टू 17% का रिटर्न मेरे हिसाब से ये ही म्यूचुअल फंड आपको बना करके दे देंगे अगले 10 साल के अंदर। लेकिन सेम चीज मैं रिपीट करना चाहूंगा, क्वांट के अंदर रिस्क थोड़ा सा ज्यादा है, वहीं पे रिटर्न भी थोड़ा सा ज्यादा है, और ये चीज आप शायद समझते होंगे। अगर आपको रिस्क से बचना है, अगर आप चाहते हो कि भाई मेरे को इतना ज्यादा रिस्क नहीं लेना, तो मैं टाटा के साइड जाऊंगा। अगर आपको ये पता है कि एक फंड मैनेजर है जो अपने रिस्क पे, क्योंकि फंड में फंड को पैसा सिर्फ तभी मिलेगा जो फंड मैनेजर है वो पैसा बना करके दे पाए। अगर फंड मैनेजर पैसा नहीं बनाएगा तो आप पैसा नहीं दोगे, और ये चीज, ये चीज क्वांट करके देने वाला है, क्योंकि क्वांट बहुत एक्टिवली मैनेज कर रहा है अपने म्यूचुअल फंड्स को, क्योंकि तभी उसके रिटर्न बन रहे हैं। वहीं पे अगर आपको ऐसे म्यूचुअल फंड पसंद है जहाँ पे होल्ड वाली सिचुएशन चलती है कि भाई खरीद लिया और होल्ड करा हुआ है, तब टाटा स्मॉल कैप आता है। तो मेरे हिसाब से तो सर बिल्कुल सही है, मेरे हिसाब से कोई दिक्कत नहीं है, बिकॉज मेरे हिसाब से आप हाई रिस्क इन्वेस्टर हो, तो जब हाई रिस्क इन्वेस्टर हो ही तो म्यूचुअल फंड के अंदर मारना छक्का तो भाई क्वांट के साथ मारे, दो रन चार रन छह रन लेकर के क्या मिलेगा, इससे अच्छा है कि मारना छक्का तो क्वांट के साथ मारते हैं, पैसा बनना है तो अच्छा बनना चाहिए, वरना म्यूचुअल फंड में पैसा इतना जल्दी खोता तो है नहीं सर। पार्थ पी सर का क्वेश्चन क्या है, Motilal Oswal mid cap fund कैसा? बहुत बढ़िया फंड है सर, कोई दो राय नहीं है, बहुत बढ़िया फंड है। इसके ऊपर हमने, अ, वीडियो भी बनाई हुई है एनालिसिस वाली, तो आप प्लीज उसको जाकर के कंसिडर कर सकते हो और देख सकते हो। ये कुछ क्वेश्चन है जो पिक करने हैं, मैं कल भी क्यू एन ए डालने वाला हूँ, तो जो भी इस वीडियो पे कमेंट आने वाले हैं और जो सुबह की वीडियो पे आए हैं, ये दोनों कमेंट को मैं पिक करके मर्ज करके एक वीडियो बनाने वाला हूँ। तो अगर आपके कोई क्वेश्चन है तो इस वीडियो पे डाल सकते हो, आपके क्वेश्चन जल्दी से जल्दी पिक हो जाएंगे और कल की वीडियो में पिक हो जाएंगे, मेरा ये मानना है, और शायद मैं जल्दी से जल्दी लेकर के आऊंगा। Thank you so much for watching this video. Tata, bye bye, signing off.